nagpur डिवीजन में पंद्रह लाख किसान हैं और अब तक तीन लाख से अधिक किसानों ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत पंजीकरण करवाया है।
कृषि निदेशक ने बताया कि इकतीस जुलाई तक पंजीकरण कराया जा सकता है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना राज्य में खरीफ मौसम दो हज़ार सोलह से क्रियान्वित की जा रही है। इस योजना को खरीफ सीजन से तीन साल के लिए लागू करने की मंजूरी दी गई है। हालांकि केंद्र सरकार ने बीमा क्षेत्र घटक के साथ क्षेत्र में अधिसूचित फसलों के लिए दो हज़ार तेईस से रबी दो हज़ार पच्चीस से छब्बीस सीजन तक की तीन वर्षों के लिए व्यापक फसल बीमा लागू करने का निर्णय लिया है। तदनुसार बीमा कंपनियों को तीन वर्षों के लिए एक तंत्र के रूप में लागू किया गया है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना उधारकर्ता के साथ साथ गैर उधारकर्ता किसानों के लिए भी स्वैच्छिक है।
भंडारा असेल या ठिकाणी आता भाताची लावणी चालू झालेली आहे. जरी सीझन अशा प्रकारचा जरी असला तरी शासनाची आपल्याला एक प्रधानमंत्री पीक विमा योजना अशी आहे आणि आज यामार्फत आपल्याला मला सगळ्या शेतकऱ्यांना, विभागातील शेतकऱ्यांना मला आव्हान करायचं आहे की ही प्रधानमंत्री पीक विमा योजनेमध्ये आपण सहभागी व्हा, आपली नाव नोंदणी करा, जेणेकरून भविष्यामध्ये नैसर्गिक आपत्ती आणि कीटरोग यापासून या जोखमींपासून आपल्या पिकाचं काही नुकसान झालं तर आपल्याला पीक विमा त्याच्यामध्ये मिळू शकेल. याच्यामध्ये ज्या जोखमीच्या बाबी आहेत त्या सर्व जोखमीच्या बाबींना त्याच्यामध्ये दुष्काळ दुष्काळ असेल, पावसामध्ये खंड असेल, कीटरोग असेल किंवा त्याच्यामध्ये आग लागणे असेल, वीज पडणे असेल, या सर्व जोखमींपासून सगळ्या प्रकारापासून संरक्षण आहे आणि ही एक विमा कवच प्रत्येक शेतकऱ्याला मिळण्याची गरज आहे. आणि आपल्या मार्फत मला शेतकऱ्यांना विनंती करायची आहे की आपल्या जवळच्या बँकेमध्ये अथवा हे जे सामूहिक सेवा केंद्र आहे या सामूहिक सेवा केंद्राला भेट देऊन आपण आपला पीक विमा उतरावला उतरावा ही नम्र विनंती आहे.
खरीफ सीजन दो हज़ार तेईस के लिए योजना में उधारकर्ता और गैर उधारकर्ता किसानों की भागीदारी की अंतिम तिथि इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस तक है। nagpur संभाग के किसानों की कुल संख्या पंद्रह लाख है। अभी भी तीन लाख से अधिक किसानों ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत पंजीकरण कराया है। कृषि निदेशक ने बताया कि इकतीस जुलाई तक पंजीकरण कराया जा सकता है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना राज्य में खरीफ मौसम दो हज़ार सोलह से क्रियान्वित की जा रही है। INBCN news के लिए राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।